Students, class fifth seventh lesson the secret. Chapter शुरू करने से पहले इस चैप्टर की सीक्रेट यानी कि इसका टाइटल समझ लेते हैं। The title says secret. Secret क्या होता है? सीक्रेट वो बात होती है जो किसी को नहीं पता होती, ये एक रहस्य होता है, है ना। तो इस चैप्टर में भी एक रहस्य छिपा हुआ है, एक ऐसा गार्डन के पता चलता है जो कि सीक्रेट गार्डन होता है, किसी को उसके बारे में पता नहीं होता। लेकिन बच्चे, इसमें तीन बच्चे हैं, मैरी, ठीक है, जो एक ऑर्फन गर्ल है, कॉलिन जो कि उसका कज़न है, पैरों उसके पैर ख़राब हैं, और डिकन जो कि एक बराबर वाले विलेज का लड़का है। तो तीन बच्चे एक सीक्रेट गार्डन की खोज करते हैं अपने अंकल के घर में, ठीक है। तो इस सीक्रेट को हम भी समझेंगे, हम भी सुनेंगे in the chapter. Let's begin the story now. This extract, जैसे मैंने आपको पहले बताया था, एक्सट्रैक्ट होता है कुछ छोटा सा पार्ट बहुत बड़े नॉवल में से। तो एक बहुत बड़ी बुक है जिसका नाम है द सीक्रेट गार्डन, जो कि फ्रांसिस हॉडगन ने लिखी है। इसमें से एक छोटा सा पार्ट हमारी बुक में प्रिंटेड है। क्या होता है, एक लड़की होती है मैरी लेनेक्स, जो कि एक ऑर्फन होती है। ऑर्फन यानी कि उसके माता पिता नहीं होते, तो अपने बड़े अंकल के बहुत बड़े घर में रहने आ जाती है, अपने चाचा के यहाँ, ठीक है। और उसके उसको she loves to walk in the huge garden with the house. जो उसके घर में बहुत बड़ा सा गार्डन था, क्योंकि घर बहुत बड़ा था तो उसमें बहुत बड़ा सा गार्डन था, उसमें उसको चलना फिरना बहुत अच्छा लगता था। और एक दिन उसे मिलता है एक door to a hidden garden, एक गार्डन का डोर, उसके ही गार्डन में एक डोर होता है जो कि छुपा हुआ होता है आईवी लीव्स से, मतलब कुछ बेले लताए प्लांट के जो होते हैं ना, उससे ढका हुआ। She does not tell anyone about it, वो किसी को नहीं बताती इसके बारे में, एक्सेप्ट वो कॉलिन को बताती है। कॉलिन, कॉलिन जो कि उसके अंकल का बेटा है, who has been ill since childhood and can barely walk, जो कि चल नहीं पाता, व्हील चेयर पे रहता है, ठीक है। कॉलिन बिकम्स क्यूरियस, कॉलिन वो जानकर, वो सुनकर सीक्रेट गार्डन के बारे में बहुत क्यूरियस हो जाता है, एंक्शियस हो जाता है कि wanted to know and ask Mary and Dickum, Dickum जो कि उनका दोस्त है, एक छोटा सा बच्चा है विलेज का, to take him to the secret garden. अब वो कहता है कि तुम दोनों मुझे लेकर, मेरी व्हील चेयर को खिसका खिसका कर लेकर मुझे भी सीक्रेट गार्डन में चलो, ठीक है। ये थी स्टार्टिंग। वैसे ना आपको स्टोरी शुरू करने से पहले मैं बता देती हूँ कि क्या होता है। ये जो, ये जो मैरी होती है ना, ये एक दिन खेल रही होती है, तो गार्डनर का एक पेट बर्ड होती है रॉबिन, वो उसके पास आती है, उसको अट्रैक्ट करती है और इशारा करती है ग्राउंड की तरफ, जहाँ पे ग्राउंड में एक चाबी पड़ी होती है, रस्टी सी पुरानी सी चाबी। अब रॉ-, रॉबिन जब चाबी की तरफ इशारा करता है तो मैरी वो चाबी उठा लेती है। फिर रॉबिन वहाँ से उड़ जाता है और उसको अपने पीछे पीछे बुलाता है, तो मैरी उसके पीछे पीछे भागती है। तो वो जाके बैठ जाता है एक पेड़ की डाल पर, जहाँ पर होती है एक बहुत बड़ी सी दीवार, और दीवार पे कुछ आईवी लीव्स पड़ी हुई होती हैं, यानी कि कुछ बेलें, कुछ लताएँ पड़ी हुई होती हैं। तो वो जैसी हवा चलती है फिल्मी स्टोरी की तरह, हीरोइंस के जैसे पल्लू उड़ जाते हैं, ऐसे ही वो आईवी लीव्स हट जाती हैं और दिखता है एक गार्डन, और गार्डन में होता है एक दरवाज़ा, तो यानी कि ये सीक्रेट गार्डन का डोर था। अब मैरी वहाँ अंदर जाना चाहती है, मैरी को चाबी भी मैरी के हाथ में है, लेकिन फिर वो ये सब जाकर अपने कज़न कॉलिन को बताती है। तो यहाँ से हमारी स्टोरी स्टार्ट होगी, ठीक है।
अब स्टार्ट स्टार्ट होती है हमारी story. As each day passed Colin had become more and more fixed in his feeling that the mystery surrounding the garden was one of his greatest charm. अच्छा कॉलिन कहीं ज़्यादा आ जा नहीं पाता था क्योंकि वो बीमार रहता था और उसके पैरों में भी प्रॉब्लम थी, वो व्हील चेयर पर रहता था। तो जैसे ही daily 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 time pass हो रहा है तो कॉलिन जो है वो उसका इंटरेस्ट जो है उस मिस्ट्री की, गार्डन की मिस्ट्री, मिस्ट्री क्या होता है? एक सस्पेंस, एक रहस्य, जो जो सीक्रेट गार्डन का रहस्य उन उस, उसको पता चला, उसमें उसका इंटरेस्ट डेली मोर फिक्स माने और ज़्यादा बढ़ता जा रहा था। मतलब उसको वेट नहीं हो रहा था कि हम कैसे और कब जाएंगे। Was one of his greatest charm. Charm means उसकी खुशी का एक बहुत बड़ा कारण था। क्या था एक्चुअली? आपको कोई सीक्रेट पता चल जाती है ना, आप बहुत एक्साइटेड हो जाते हो, या आपको कोई ऐसी जगह जाने को मिल जाए, मम्मी बता देंगी बेटा टेन डेज बाद हम वहाँ जाएंगे, तो आप उसी के बारे में सोचते रहते हो, प्लान करते रहते हो। तो ऐसे ही अब कॉलिन का सारा का सारा ध्यान उस ग्रेटेस्ट चार्म पे था कि वो किस दिन गार्डन जाएंगे। नथिंग मस्ट स्पॉइल that. अब वो सोच रहा है और कह रहा है कि हमारा प्लान ख़राब ना हो जाए किसी भी तरह। No one must suspect, suspect माने किसी को शक ना हो जाए मैरी, डिकन और मुझ पर कि हमें एक सीक्रेट पता है। पीपल मस्ट थिंक, हम लोगों को, लोग ऐसा सोचें that he was simply going with Mary, कि वो यानी कि कॉलिन सिर्फ मैरी और डिकन के साथ जा रहा है क्योंकि वो उन्हें लाइक करता है। तो किसी को ये ना पता कि हम कि हम कहाँ जा रहे हैं, सबको यही लगे कि नॉर्मल सी बात है और हम लोग खेल रहे हैं क्योंकि मैं उसे उन्हें लाइक करता हूँ। द थ्री हैड, थ्री यानी कि तीनों बच्चे, मैरिल, मैरी, कॉलिन और Dickon had long and quite delightful talks. उनकी काफ़ी लंबी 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 बातें होती थी इस बारे में कि वो कौन से रास्ते से जाएंगे, कौन से रूट से वो जाएंगे गार्डन में। ठीक है, they would go up this path, क्योंकि अंकल का गार्डन ही बहुत बड़ा था। ठीक है, तो कह रहे थे कि इस रास्ते से जाएंगे, उस रास्ते से होते हुए उधर क्रॉस करते हुए go round the fountain flower bed, means बीच में फाउंटेन है, फ्लावर बेड यानी कि चारों तरफ बगीचा है, उस तरफ से घूम के जाएंगे। They would turn into shrubbery walks. Shrubbery walks क्या होता है? जैसे रास्ते में छोटे छोटे श्रब्स लगे हुए हैं, छोटे छोटे फूल पौधे लगे हुए हैं। And lose themselves until they come to the long walk. Lose themselves mean और उनका सारा ध्यान इधर उधर कहीं नहीं भटकेगा, सिर्फ उनका ध्यान होगा कि वो लॉन्ग वॉल्स तक जहाँ पे वो डोर था वहाँ तक पहुँच जाएँ। तो वो जब तक वहाँ नहीं पहुँच जाएंगे उनका सारा ध्यान अपने रास्ते पर ही रहेगा। ठीक है, अब नेक्स्ट है, one day Colin leaned back on his cushions and said, this afternoon I shall see it, this afternoon I shall be in it, I can't help thinking about what it will look like, he said. तो एक दिन अपनी व्हील चेयर पे बैठे बैठे वो कॉलिन जो है लीन बैक, लीन बैक माने पीछे टेक लगा के बैठ जाता है कुशन पर और कहता है कि this afternoon I shall see it. It कौन है यहाँ पर? His this afternoon I shall be in it, can't help thinking about what it will be, it will look like. आप ये it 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 जो यूज़ हुआ है ये मत सोचना कि वो सीक्रेट गार्डन की बात कर रहा है, वो बात कर रहा है स्प्रिंग सीजन की। स्प्रिंग सीजन होता है वसंत ऋतु, जो जब विंटर सीजन ख़त्म हो जाता है और होली आने वाली होती है उससे पहले का जो ऋतु होती है, जब जो फेबररी वाला वेदर होता है, जब बहुत सारे फ्लावर्स खिलते हैं, उसकी बात यहाँ पर कॉलिन कर रहा है कि मैं उसे देखूँगा और इस इस दोपहर मैं ये सब देखूँगा, मतलब वहाँ पे फूल पौधे पत्ती ये सब मैं देखूँगा। और कांट हेल्प थिंकिंग, मैं मैं कंट्रोल नहीं कर पा रहा, मैं सोचे ही जा रहा हूँ कि वो कैसा दिखता होगा। कौन? Spring. It refers to spring here. Children ये बहुत ध्यान से देखिएगा क्योंकि रेफरेंस टू द कॉन्टेक्स्ट में ये पूछा जा सकता है। He said, ठीक है, आगे आप जब पढ़ोगे तो ये क्लियर हो जाएगा। It refers to spring, spring season in the above lines. तो अब वो बहुत एक्साइटेड है कि मैं वहाँ पे बसंत ऋतु देखूँगा। The garden asked Mary. It it का मतलब मैरी बोलती है कि गार्डन की बात कर रहे हो? The spring time, Colin said. नहीं, मैं वसंत ऋतु की बात कर रहा हूँ। I was thinking that I have never seen it before. मैं सोच रहा था कि मैंने ऐसा कभी नहीं देखा, इतना फ्लावर्स वगैरह मैंने कहीं नहीं देखे हैं। I hardly ever went out, मैं बाहर ही कहाँ गया हूँ ज़्यादा। And when I did go I never looked at it. और जब भी मैं कभी बाहर गया भी हूँ तो मैंने ऐसा कुछ नहीं देखा है, इतने फूल, इतने बसंत ऋतु नहीं देखी है। I didn't ever think about it, और इसके बारे में मैंने कुछ ज़्यादा सोचा भी नहीं। I have a picture like it in one of my books, लेकिन एक बसंत ऋतु की पिक्चर मेरी बुक में छपी हुई है। उसमें मैंने क्या देखा है, क्राउड्स ऑफ लवली पीपल, काफ़ी सारे बच्चे हैं, लोग हैं, एंड गार विद गार्लैंड्स, गार्लैंड्स माने वो माला पहने हुए हैं, एंड ब्रांचेस विद ब्लॉसम, और जो जो पेड़ों की डालियाँ हैं ब्लॉसम यानी कि फूलों से लदी पड़ी हैं on them. Everyone laughing, dancing and crowding and playing on pipes, सब लोग गा रहे हैं, खेल रहे हैं, मुस्कुरा रहे हैं और बांसुरियाँ बजा रहे हैं। इस पिक्चर को आप ऐसे इमेजिन कर सकते हो। All those things that he mention are visible here. माला पहने हुए हैं देखो बच्चे, बांसुरी बजा रहे हैं बच्चे, सारे फूल पौधे पत्ते सब डालियाँ से लदी पड़ी हैं, ठीक है। तो वो इस स्प्रिंग सीजन का वेट नहीं कर पा रहा, वो कह रहा है आज मैं उसे देख के ही रहूँगा, मैं उसका और इंतज़ार नहीं कर सकता, क्योंकि ऐसा वेदर किसे देखना पसंद नहीं होगा, ना गर्मी है, ना स्वेटिंग है, ना सर्दी है, ना हाथ कप कपा रहे हैं, सब तरफ फूल पत्ते। और हमारे यहाँ मेरठ में तो क्या होता है, आसमान में पूरे के पूरे आसमान कलरफुल पतंगों से भी भरा रहता है, तो बहुत ही प्यारा सा वेदर होता है वसंत ऋतु का वेदर। अब जब मैरी ये सुनती है तो वो बोलती है हाउ फनी, कितना मज़ा आएगा, that's really just what I what it feels like, कितना आनंदमय होगा, कितना सुंदर होगा जब सारे के सारे फूल, सारी पत्तियाँ, सारी हरियाली, सारी बर्ड्स, सारे एनिमल्स एक साथ डांस करेंगे। Past at one means together with a crowd, it would be what a crowd, क्या मज़ेदार मौसम होगा, क्या मज़ेदार क्राउड यानी कि भीड़ होगी लोगों की, जो कि रंग बिरंगे कपड़े पहन के, माला वाला पहन के फ्लूट बजा रहे हैं, डांस कर रहे हैं। I am sure they would dance, मुझे पूरा अंदाज़ा है वो लोग डांस करेंगे, गाएंगे, फ्लूट बजाएंगे। That would be the wafts of music, वो सब नोट्स होंगे म्यूजिक, यानी कि म्यूजिकल ट्यून बजेंगे, डीजे वीजे, हम डीजे के टाइप से इमेजिन कर सकते हैं, लेकिन वो अपने हाथों से बजाई हुई, मुंह से बजाई हुई ट्यून्स की बात कर रहे हैं। लेकिन जब बहुत अच्छा वेदर होगा, हरियाली होगी, डांस कर रहे होंगे फूल पौधे, तो बच्ची कह रही है, ये मैरी बोल रही है कितना ही मज़ा आएगा।
तो इस तरीके की बातें कॉलिन और मैरी के बीच चल रही है। They both laughed but it was not the idea was laughable वो हंस रहे हैं मज़े से, लेकिन इसलिए नहीं क्योंकि उसका आइडिया बहुत लाफेबल है but because they both both so like it क्योंकि उन लोगों को ये आइडिया बहुत पसंद था। मतलब जो इमेजिनेशन उनके दिमाग में आ रही है, उससे वो उनका मन प्रसन्न हो रहा है और वो दोनों मुस्कुरा रहे हैं। When Colin was ready he was carried downstairs जब कॉलिन तैयार हो गया तो उसे नीचे लाया गया and put in his wheeled chair with which Dickon waited outside the house और डिकन जो था वो व्हील चेयर लेकर घर के बाहर रेडी था और कॉलिन को तैयार करके व्हील चेयर पे बिठा दिया गया। When all the grown ups had gone Dickon और जब घर के सब बड़े लोग बाहर चले गए थे Dickon began to push push the wheel chair slowly and steadily और जब कोई नहीं था, घर के सब बड़े लोग बाहर चले गए थे तो डिकिन ने धीरे धीरे उसकी व्हील चेयर स्टेडली माने संभाल कर और स्लोली स्लोली आगे के लिए तरफ़ बढ़ाई। मैरी वॉक्ड बिसाइड it और मैरी बिसाइड माने उसके साथ साथ चलने लगी। And Colin leaned back and lifted his face to the sky और कॉलिन जो कि वो बच्चा था पैर में जिसकी चोट थी, वो पीछे की तरफ़ आराम से टेक लगाकर बैठ गया और ऊपर की तरफ़ देखने लगा। स्काई की तरफ़ the small snowy clouds seem like white birds floating on outspread wings below the blueness of the sky कितना प्यारा सीन है देखो। वो जब मुँह उठा के ऊपर की तरफ़ देख रहा था, उसने देखा कि जो छोटे छोटे सफ़ेद रंग के क्लाउड्स आसमान में वो देख रहा है, वो ऐसा लग रहा है जैसे वो बड़ी बड़ी चिड़िया हों और उनके पंख खुले हुए हों, सफ़ेद रंग की चिड़िया ब्लू स्काई में उड़ रही हों। The wind blew soft in his breath in big breaths and had a wild sweet scent. प्यारी मधुर हवा चल रही है जिसमें वो गहरी साँसें ले रहा है और हवा में एक खुशबू सी है। Colin kept lifting his thin chest to draw it in, and his big eyes looked as if it were they which were listening instead of his ears. तो कॉलिन का बिहेवियर यहाँ पर डिस्कस हुआ है। कॉलिन जो है वो अपनी चिन ऊपर कर रहा है और ऐसा लग रहा है कि वो सारी की सारी ठंडी हवा जो है वो अपने अंदर ले लेगा। और जो उसकी बड़ी बड़ी आँखें हैं ऐसा लग रहा है कि वो सब कुछ सुन रही हैं, यानी कि जो चिड़िया की आवाज़ें हैं, जो वहाँ की स्वीट जितनी भी वहाँ पे प्यारी प्यारी आवाज़ें आ रही हैं चिड़ियाओं की, नेचुरल बर्ड्स की, वो सब वो सुन रही हैं इंस्टेड ऑफ his ears. उसकी आँखें मतलब इतनी क्यूरियस ही हैं, ऊपर की तरफ देख रही हैं because children are filled with thrill and excitement. No one was visible. अब जिस रास्ते पर वो निकले हैं उस रास्ते पर कोई नहीं है, ना ही गार्डन ना ही गार्डनर का लड़का। गार्डनर्स लैंड माने गार्डनर का बेटा जो कि अक्सर वहाँ काम करते हैं, उन लोगों को बोला गया है वहाँ से थोड़ा दूर रहे। The three children wound in and out. Wound in and out means बच्चे जो है वो पाथ जो उन्होंने डिसाइड किया है उस पर से घूम के जा रहे हैं। Among the shrubbery and out and the and round the fountain fountain sorry जो ये फाउंटेन था, यहाँ पे झरना जो होता है पानी का, उसके चारों तरफ का जो पाथ है उसमें से घूमकर वो जा रहे हैं। और शबरी यानी कि चारों तरफ वहाँ पर पौधे लगे पड़े हैं उस पाथ के चारों तरफ। Following their carefully plan route, जो उन्होंने रूट बहुत ध्यान से प्लान करा है उस पर चल रहे हैं। And full of mysterious pleasure, मानी उन्हें एक अलग सा ही एक्साइटमेंट हो रहा है, कितना मज़ा आ रहा होगा उन्हें, ठीक है। At last they turn into the long walk, और बाद में वो लॉन्ग वॉक की तरफ मुड़ गए जहाँ पर आ गई वो आईवी वॉल। आईवी वॉल यानी कि वही वॉल जिसपे कि आईवी लीव्स थी। The excitement of an approaching thrill, आने वाला जो रहस्यमय समय है उससे लेकर के उनके मन में बहुत ही एक्साइटमेंट हो गया। For some strange reason began to speak in whisper whisper और वो विस्पर यानी कि धीरे धीरे फुसफुसाने लगे, क्योंकि अब उन्हें पता है कि हमें बहुत मज़ा आने वाला है। वो पहुँच चुके हैं उसी आईविड वॉल पर जहाँ के पार सीक्रेट गार्डन शुरू होगा और वो एंजॉय करेंगे अपना favourite spring season. This is it, said Mary quietly. This is where I used to walk walk up and down and wonder and wonder. हाँ, यही वो जगह है, मैरी ने धीरे से कहा, यही वो जगह है जहाँ हम वॉक कर रहे थे, इधर से मैं वॉक कर रही थी इधर से उधर और मैं सोच रही थी। Is it, said Colin. Colin ने कहा कि वही जगह है। And his eyes began to search the ivy with eager curiosity. और उसकी आंखें इधर उधर घूम रही हैं और वो उस आइवरी या उस दरवाजे को ढूंढ रहा है। But I can see nothing, लेकिन मुझे तो कुछ नहीं दिख रहा। उसने धीरे से कहा, विस्पर्ड माने speak something very slowly. There is no door, यहाँ तो कोई दरवाज़ा नहीं है। That's what I thought, said Mary. Mary ने कहा हाँ मुझे भी यही लग रहा है कि यहाँ तो कोई दरवाज़ा है नहीं। एक्चुअली बच्चे हैं और मैरी भी बच्ची ही है, एक बार पहले आई है तो उसे सारी वॉल, वो आईवी वॉल थी बहुत बड़ी, काफ़ी देर दूर तक वो लताएँ फैली हुई थी उस वॉल पर, तो उसे समझ नहीं आ रहा कि वो दरवाज़ा था कहाँ। तो फिर the chair wheeled on in breathless silent. अच्छा, वो वहाँ पे बिल्कुल शांति हो गई थी, तो वहाँ पर व्हील चेयर के चलने से शांति टूट गई। अ फ्यू यार्ड्स, यार्ड्स होती है डिस्टेंस की यूनिट, तो वो करीब शायद थोड़ा और चलना पड़ेगा, थोड़ा आगे और। मैरी ने धीरे से कहा दिस इज़ वेयर, फिर एकदम जहाँ वो जगह पहुँचते तो वो कहती है this is where the robin flew over the wall. मैंने आपको जो स्टार्टिंग में बताया था कि रॉबिन एक चिड़िया थी जिसके पीछे भागते भागते मैरी आई थी और उसी ने वो दर, वो जगह बताई थी। तो ये कह रही है हाँ यही वो जगह है जहाँ वो रॉबिन चिड़िया वॉल के ऊपर बैठी थी। कॉलिन ने कहा क्या ये वो जगह है? Oh I wish he would come again. ओ मैं चाहता हूँ वो वापस आ जाए। ही यहाँ यूज़ हुआ है रॉबिन के लिए। The word he is refer to robin here. And that said Mary with delight. और हाँ वो, मैरी ने खुश होते हुए कहा, pointing under a big lilac bush. Lilac bush यानी कि फूलों के पेड़ की तरफ, उसने झाड़ी की तरफ इशारा करते हुए कहा, और वही वो जगह है वेयर ही पर्च्ड, पर्च्ड माने सिट, ही कौन? रॉबिन, जहाँ रॉबिन आके बैठा था, on the little heap of earth and showed me the key. ये वही वो गड्ढा है, ये वही वो अर्थ यानी कि ज़मीन का हिस्सा है जहाँ पर वो आकर बैठा था, यानी कि लिलैक पेड़ के नीचे थोड़ी सी ज़मीन खुदी हुई थी, कुछ वहाँ पर आके रॉबिन बैठा था और उसने दिखाई थी मैरी को सीक्रेट गार्डन की चाबी। तो वो वहाँ स्पॉट तक पहुँच चुके हैं। Then Colin sat up, Colin सीधा होके बैठ गया। कहाँ है, कहाँ है? देयर, वहाँ है, he said in excitement. Dixon stood still and the wheelchair stop. Dixon रुक गया, सीधा खड़ा रहा और व्हील चेयर जो कि वो चला रहा था वो भी रुक गई। And this, said Mary, stepping on the bed close to the ivy. Bed यहाँ पर कोई बिस्तर नहीं पड़ा हुआ, बेड यानी कि फ्लावर बेड, फ्लावर बेड होता है बगीचे का गार्डन जहाँ पे पूरे में फूल ही फूल है। तो और मैरी ने कहा हाँ यहीं, और वो फ्लावर बेड के ऊपर रुक गई जहाँ पे आईवी थी, यानी कि आईवी उसकी पहचान थी ना कि वहाँ पर आईवी लीव्स फैली हुई हैं, झाड़ियाँ वो सॉरी लताएँ फैली हुई हैं पूरी दीवार पर, तो वो जगह वो पहुँच चुके हैं। तो मैरी रुक जाती है।
Is where I went to talk when he chirped. हाँ ये वही जगह है जहाँ मैं उससे बात करने चली गई थी और वो चर्पिंग कर रहा था at me from the top of the wall wall के ऊपर चढ़कर मुझसे बातें कर रहा था Robin. And this is the ivy the wind blew back. और यही वो आईवी है, यही वो लताएँ हैं जहाँ की मैंने बताया ना उड़ गई थी और पीछे से सीक्रेट गार्डन दिख गया, का डोर दिख गया था, तो वो उस स्पॉट की तरफ इशारा करते हुए कहती है Mary. And took hold of the hanging green curtain. Green curtain यहाँ पे यूज़ हुआ है आईवी वॉल के लिए। एक्चुअली क्या है, ऐसी एक वॉल है काफ़ी बड़ी, आप देख रहे हो कितनी दूर तक चली गई है, पूरे में यहाँ पर पूरे में लताएँ फैली हुई हैं, पूरे में ढकी हुई है ये क्लाइंब वो उनसे आईवी से, सारे में पत्ती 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 है, तो ये ग्रीन कर्टन की तरह है, तो ग्रीन कर्टन यहाँ पे यूज़ हुआ है आईवी के लिए। ओह is it is it gasp Colin. Gasp होता है जब आप इतना एक्साइटेड हो जाओ कि आपको सांस ही ना आए, क्या यही है, यही वो, यही वो। And here is the handle and here is the door, Dickon push him in, push him in quite quickly. और यही वो दरवाज़ा है, यही वो हैंडल है, डिकन जल्दी से इसे पुश करो, जल्दी से इसे पुश करो। And Dickon did it with one strong steady splendid push. और डिकन ने ऐसा ही किया, एक कड़क सा करा और खोला। But Colin had dropped back against his cushion even though he gasped with delight and he had covered his eyes with his hands. और डिकिन जी ने पूरी हिम्मत के साथ, पूरी ताकत के साथ दरवाज़ा खोल दिया। But Colin had dropped back against his cushion. और कॉलिन जो है वो पीछे की तरफ टेक लगा के अपने कुशन्स पे बैठ गया। ही गैस्प्ड विद डिलाइट, और उसे खुशी के मारे ना सांस ही नहीं आ रही, एकदम से घबराहट सी हो रही है। And he covered his eyes, और कॉलिन ने ना अपनी आंखें बंद कर ली विद हिज हैंड्स। देखो मैं आपको बताती हूँ, कॉलिन जो बच्चा है ना, इसने ज़्यादा कुछ दुनिया में देखा नहीं है। एक तो वो बहुत बीमार रहता है, घर से ज़्यादा निकला नहीं है, पैर उसके ख़राब हैं, व्हील चेयर पर रहता है। लेकिन आज वो ना इतने एक्साइटमेंट से जो ये गेम, ये एक सर्वे कर रहा है बच्चों के साथ, बड़ा ही ज़्यादा खुश है। He held them with shutting over everything until they were inside. उसने अपनी आंखें बंद कर ली, अपने हाथ दोनों आंखों पे रख लिए और उसने कहा मैं जब तक अंदर नहीं पहुंच जाऊंगा अपनी आंखों पे से ये हाथ नहीं हटाऊंगा। And the chair stopped for and the door was closed. और जब वो अंदर घुस गए, चेयर वहाँ जाके रुक गई, यानी कि जो व्हील चेयर थी वो रुक गई और दरवाज़ा बंद कर लिया। Not till then did he take them away and took and look round and round and round. और तब तक उसने अपनी आंखों पे से हाथ नहीं हटाया और फिर वो चारों तरफ देखता रहा। आप सीन देख लो अब आप, यह है कॉलिन और किस तरीके से देख रहा है और क्या सीन था। वहाँ पे चिड़िया चहक रही हैं, वहाँ पे फूल हैं, वही स्प्रिंग सीन जो उसने पिक्चर में देखा था आज वो अपनी आंखों से देख रहा है। Over walls and earth, earth यहाँ पे सारा सॉइल या लैंड के लिए यूज़ हुआ है। Trees and swinging sprays and tendrils, वहाँ पे पत्तियाँ हैं, वहाँ हरियाली है, वहाँ पे पौधे हैं। Sprays, small branches of trees and tendrils in curly stems that grow from the climbing plant से ना ऐसे लच्छे लच्छे से निकल आते हैं, जैसे जो क्लाइंबर्स होती हैं ऐसे ऐसे, इनसे ना ऐसे ऐसे कर्ल्स निकल जाते हैं, आपने देखा होगा। तो इस तरीके से बेलें निकली हुई हैं tendrils. And the green curtain of tender little leaves, और इतनी ज़्यादा पत्तियाँ हैं, ऐसा लग रहा है जैसे कि कर्टेन की तरह हो। टेंडर माने soft. Had crept in the grass under the trees and the grey stones and here and there everywhere were touches of splashes of gold and purple and white. मतलब हर जगह पत्तों पर, पत्थरों पर, इधर उधर हर जगह वहाँ पे सुनहरे रंग के, पर्पल रंग के, सफ़ेद रंग के फूल खिले पड़े हैं। आप स्प्रिंग सीजन इमेजिन कर लो अपने माइंड में। द ट्रीज वर पिंक, मतलब ये नहीं है कि ट्री पिंक है, मतलब ट्री पिंक फूलों से लदे पड़े हैं। स्नो अबव हिज हेड, उसके सर के ऊपर सफ़ेद फूले हैं। And there there was fluttering of wings and faint sweet tweets. Tweet होती है साउंड ऑफ बर्ड, चिड़ियों की मीठी मीठी चू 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 आवाज़ें हैं, चिड़ियों के पंखों की आवाज़ें, फ्लटरिंग ऑफ विंग्स में फड़फड़ाने की। There was humming and scent, humming of honey bees, भुनभुनाने की आवाज़, सेंट यानी कि फूलों की, पौधों की खुशबू है। The sun fell warm upon his face like a soft hand, और सर सन जो है उसके चेहरे पर ऐसा धीमी सी रोशनी डाल रहा है जैसे किसी ने हल्के से हाथ से उसका मुंह सहरा दिया हो। In wonder Mary and Dickon stood and stared at Colin. Mary और डिकन तो एंजॉय कर ही रहे हैं, लेकिन वो देख रहे हैं कि कॉलिन कितना एंजॉय कर रहा है और उसे बहुत ध्यान से देख रहे हैं खड़े होकर। He looked so strange and different because a pink glow of color had actually crept all over him. उसका चेहरा चमक रहा है, वो बहुत अलग दिख रहा है आज। स्ट्रेंज मान डरावना नहीं, थोड़ा डिफरेंट दिख रहा है आज, क्योंकि उसके चेहरे पे गुलाबी सी चमक है, गुलाबी सा ग्लो है, जैसे मेरा फेशियल कराने के बाद आता है। <laughs> I shall get well, I shall get well, he cried out. मैं ठीक हो जाऊंगा, मैं ठीक हो जाऊंगा। ऐसा लग रहा है सारी ब्लेसिंग्स आ रही हैं आज उसके ऊपर ना। Mary Dickon, I shall get well. Mary Dickon सुनो, मैं बिल्कुल ठीक हो जाऊंगा। कितनी हैप्पीनेस मिल रही है उसको, ये सुनकर मुझे बहुत हैप्पीनेस मिल रही है। और स्टोरी कैसी लगी है ना, बहुत प्यारी सी story. It's mainly about the feelings of a person who was unwell, कि हम उसको थोड़ी सी कितनी खुशी उसको थोड़ी सी मिल जाएगी अगर आप उसके साथ खेलो कूदो, थोड़ा टाइम स्पेंड करो, है ना। और स्प्रिंग सीजन यानी कि nature, nature is like a blessing. हम्म, आप लोगों के यहाँ पेड़ पौधे हैं नहीं है तो लगाइए, क्योंकि जब उनकी सी खुशबू आती है ना बहुत अच्छा लगता है। और हरियाली चारों तरफ होने से ना आपकी लाइफ भी फुल ऑफ हैप्पीनेस हो जाती है। तो this is what the story conveyed. और अगर वीडियो हेल्पफुल रही और समझ आई है तो थम्स अप करेंगे, दोस्तों के साथ शेयर करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में लेके आती हूँ इसकी बुक एक्सरसाइजेस, कराऊंगी क्वेश्चन आंसर्स। Bye bye.